राहुल गांधी विचित्र मनोदशा के शिकार हो गए और ये विचित्र मनोदशा पूरी कांग्रेस, कांग्रेस के प्रवक्ता, कांग्रेस के नेताओं को उससे भी विचित्र दशा में ले जा रही है। दुर्भाग्य है कि जिस देश में रामायण महाभारत बच्चों को संदर्भ के साथ ज्ञान में रहती है, ध्यान में रहती है, याद में रहती है, व्यवहार में रहती है, उस महाभारत के बारे में राहुल गांधी को कुछ भी नहीं पता है। दुर्योधन या धृतराष्ट्र या उस वक्त का जो राज था जिसके बाद महाभारत हुई, उसमें ऐसा नहीं था कि कोई गरीब प्रजा, मजदूर, किसान, उनको बड़ी पीड़ा दी जा रही थी। ये पांडवों और कौरवों के बीच अपने अपने साम्राज्य को लेकर युद्ध था जो धर्म युद्ध में बदल गया और जिसमें खुद योगेश्वर कृष्ण खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं चाहिए या सेना। तो सेना कहां गई थी जिसे भीड़ कहते हैं, वो गई थी कौरवों के साथ। और राहुल गांधी कह रहे हैं कि इधर पांडव हैं, वो खुद को पांडव कह रहे हैं और कह रहे हैं हमारे साथ भीड़ है। वो कह रहे हैं अमीर लोग चले जाते हैं और उन्हें शायद पता नहीं है, लोकतंत्र की अवधारणा उनके दिमाग में रही ही नहीं, क्योंकि वो राजनीति में बड़ी आसानी से पारिवारिक एक कहें कि आधार मिला रहा, उसके आधार पर वो सत्ता उनको मिलती गई। अब अचानक इतने लंबे सत्ता चली गई है तो उनकी मनस्थिति बिगड़ती सी दिख रही। वो कह रहे हैं कि संघ कौरव हो गया है। संघ ने आज तक कहीं किसी जगह सत्ता लाठी से हासिल की हो उसका एक प्रमाण नहीं है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग लाठी लेकर चलते हैं, वो सुबह की शाखा में व्यायाम करते हैं। महात्मा गांधी प्रतिदिन लाठी लेकर चलते थे। संघ के लोग हाफ पैंट में शाखा लगाते हैं। राहुल गांधी चूंकि बहुत पुराना वर्जन है, उनका अपडेट भी नहीं होता उनका सॉफ्टवेयर, अब तो वो फुल पैंट पर जा चुके हैं। जो स्पीच जिसने लिखी उसको शायद यह भी पता नहीं, गांधी जी भी घुटनों के ऊपर धोती पहनते थे। संघ पूजा की बात करता है, महात्मा गांधी रोज रामधुन जपते थे, रोज पूजा करते थे। न राहुल गांधी को हिंदू धर्म का पता है, न धर्म ग्रंथों का पता है, न संदर्भ का पता है, और न आज के लोकतंत्र में कैसे आगे बढ़ा जा सकता है, कैसे जनता का जन-, भरोसा जीता जा सकता है, न तो इसका कोई भान है। बहुत पीड़ा हो रही है, बहुत चिंता की बात है कि मुख्य विपक्षी पार्टी के नेता का यह हाल हो गया है, इस दुर्दशा में वो पहुंच गए हैं।